नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है मनोच की फिल्मी दुनिया में बीसवी सदी के आठवे दसक में हिंदी सिनेमा में एंट्री मारने वाले हीरों ने एक लंबी लकीर खीची ये लकीर खीचने वाला खुद भी कम लंबा नहीं था लोगों ने मस्करी में उसका नाम भी लंबू रखा 6 फुट की उचाई लेकिन कद अभी इतना नहीं हुआ था कि लोग स्टूडियो में घुशते ही कुर्सी छोड़कर सलाम करें फिर कुछ ऐसा हुआ कि हिंदी सिनेमा का इतिहास दो हिस्सों में बंट गया एक उसके आने के पहले का सिनेमा और एक उसके परदे पर फिल्म जंजीर में एंगरी यंग मैन का रूप धरने के बात का सिनेमा ये उस वक्त के नए भारत का हीरो था दबंगों के थाने की कुर्सी पर बैठने की कोशिस भी इसे नागवार गुजरती दोस्ती इसका मजभब था लोगों का हसाना और उनकी मदद करना इसका पेशा था और लोगों को लगा कि आने वाला सिनेमा बस यही है तभी तो आठवे दसक की टॉप दस कमाई करने वाली फिल्मों में चार फिल्में इसी हीरो यानी अमिताब बच्चन की हैं सोले, रोटी कपड़ा और मकान, मुकदर का सिकंदर और अमर अकबर एंथनी बाकी बच्ची फिल्मों में मनोज कुमार की तीन फिल्में रोटी कपड़ा और मकान, सन्यासी और दस नंबरी धरमेंदर की एक फिल्म धरमवीर, देवानन्द की एक फिल्म जौनी मेरा नाम, रिसी कपूर की एक फिल्म बॉबी और एक फिल्म ऐसी जिसका नाम लिखने से पहले किसी सितारे का नाम ही नहीं आता जैसंतोसी माँ फिल्म जैसंतोसी माँ ही आज की हमारी फिल्म है जो इस पूरे आठवे दसक में सबसे जादा कमाई करने वाली फिल्मों में आठवे नमबर पर रही और साल 1975 में कमाई करने के मामले में रही सोले के बाद दूसरे नमबर पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं साल 1975 को वैसे तो हिंदी सिनेमा में अमिताब बच्चन के साल के ही तोर पर याद किया जाता है क्योंकि उस साल उनकी दो फिल्में सोले और दिवार सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली टॉप फाइव फिल्मों में सामिल रही लोगों को लग रहा था कि जंजीर से सुरू हुआ ये सिलसिला लंबा खिचेगा लेकिन तभी रिलीज हुई फिल्म जै संतोसी माँ इस फिल्म ने फिल्म पंडितों के सारे समिकरन ही बदल दिये कोरोना संक्रमन का परसार रोखने के लिए देश में हुए लोकडाउन के दोरान लोगों ने रामायन के किस्से खूब चाओ लेकर सुने देखे और पड़े लोगों ने खूब पड़ा कि कैसे दीपी का चिखलिया और अरुन गोविल को देखकर लोग रास्तों में ही दंडवत करते हुए लेट जाते थे कैसे लोग उनको भगवान समझ कर पूचते थे लेकिन आस्ताओं वाले देश भारत में ये किस्सा इससे और बारा साल पहले हो चुका था बंबई तब दादर के आगे बांदरा और जुहु तक भी बमुस्किल ही आ पाया था और अंधेरी तक आने में तो लोग दस बार सोचते थे लेकिन एक दिन लोगों ने देखा तो पाया कि बैल गारियों की लंबी कतारे वसई विरार की तरफ से और मध्य मुंबई में कल्यान और ठाने की तरफ से आती ही चली जा रही है लोगों को पता चला कि कोई फिल्म लगी है सहर में नाम है जै संतोसी मा थियटर वाले तो भूल भी चुके थे कि कोई नई फिल्म उन्होंने बीते सुक्रवार लगाई है फिल्म ने पहले सो में कमाये थे मातर 56 रुपे दूसरे में 64, इवनिंग सो की कमाई रही 98 रुपे और नाइट सो का कलेक्शन बह मुस्किल 100 रुपे छूपाया था लेकिन सोमवार की सुभह सुभह जो हलचल सुरू हुई तो महिनों तक फिर जहां जहां जय संतोसी मा लगी थी वहां के सफाई करने वाले मालडार हो गए सो के बीच उछाली गई रेजगारियां बटोर बटोर के ये उन दिनों की बात है जब जोधपूर में मंडोर के पास संतोसी मा का एक मंदिर हुआ करता था लोगों को पता भी नहीं था कि ऐसी कोई देवी पुराणों में है भी खुद इस फिल्म में संतोसी मा का किरदार करने वाली अभिनेतरी अनीता गुहा को नहीं पता था कि ऐसी कोई देवी है साल 2006 में स्टार गोल्ड पर फिल्म जै संतोसी मा पहली बार दिखाई जाने वाली थी और फिल्म के परसारन से पहले चैनल वालों ने अनीता गुगा को खोज निकाला और उनके खूब इंटर्वियू भी कराए बांदरा के उनके फ्लैट के सामने हाला कि किसी जमाने में लोगों का हुजूम उमरता था उनके दर्सन करने के लिए उन्होंने तब बताया भी था कि कैसे लोग अपने बच्चे उनकी गोद में आसरवात पाने के लिए डाल दिया करते थे फिल्म की कहानी सत्यवती नाम की एक महिला की है जिसको उसके ससुराल वाले बहुत कष्ट देते हैं और फिर संतोसी मा की कृपा से उसके जीवन में सब कुछ ठीक हो जाता है सत्यवती के पती बिर्जु का रोल करने वाले यानि की फिल्म के हीरो आसीस कुमार की माने तो उन्होंने ही इस फिल्म का आईडिया फिल्म के प्रोडूसर सत्राम रोहरा को दिया था आसीस के बच्चे नहीं थे और तभी उनकी पतनी ने संतोसी मा के 16 सुक्रवार वर्थ रखने सुरू किये वर्थ के बीच में ही आसीस की पतनी गर्वती हो गई तो बाकी के वरतों की कथाएं आसीस ने अपनी पतनी को सुनाई अपने घर में बिटिया के जनम के बाद आसीस ने ये बात सतराम के गुरू और फाइनेंसर सरस्वती गंगा राम को सुनाई जिन्होंने फिल्म सुरू करने के लिए पचास हजार रुपे दिये थे बाद में फिल्म से उस समय के चर्चित फिल्म वित्रक केदारनात अगरवाल जुड़े और उन्होंने तब तक सूट हो चुकी फिल्म के अधिकार 11 लाक रुपे एडवांस दे कर खरीद लिए फिल्म कुल 12 लाक में बनी और इसने बॉक्स आफिस पर अब तक कमाए हैं करीब 25 करोड रुपे ये अलग बात है कि फिल्म के हिंदी सिनेमा के इतिहास की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर बनने के बाद भी ना इसके वित्रक के हाथ कुछ लगा और ना ही इसके निर्माता के यहां तक की फिल्म के निर्माता सत्राम रोहरा ने खुद को दिवालिया घोसित कर दिया था लेकिन ये किस्सा थोड़ी तेर में बताते हैं फिल्म जब तक सिनेमा घरों में लगी रही तब तक खोब धूम से चली गाउं से आने वाले चपल उतार कर सिनेमा घरों में प्रवेश करते अपने साथ हुए फूल माला लेकर आते और फिल्म सुरू होते ही जब दूसरे ही सीन में संतोसी मा की आरती होती तो सब अपनी आ आरती करना सुरू कर देते फिल्म खतम होने के बाद बकाइदा सिनेमा घरों के बाहर प्रसाद बढ़ता और पास में ही लंबी कतार दिखती संतोसी मा की फ्रेम की वी फौटो के साथ सुक्रवार की वरत कथा बेचने वाले दुकानदारों की जिनका बचपन एमरजेंसी के उस दौर में बीता है उनको पता है कि सुक्रवार को तब चाट की दुकान की तरफ देखना भी कितना बड़ा गुना होता था और जो बच्चा गलती से सुक्रवार को खटाई खा भी ले वो बेचारा हफतों तक इसी अपराद गलानी में जीता रहता था कि घर पर कहीं कु पोस्ट कार्ड आते इन पोस्ट कार्ड पर ऐसे ही 16 पोस्ट कार्ड और लिखकर दूसरों को भेजने को कहा जाता और फिर ये चेन चलती ही रहती हालात यहां तक आ गये थे कि डाक खानों में पोस्ट कार्ड मिलने बंद हो गए फिल्म में संतोसी मा का रोल करने वाली अनीता गुहा रातो रात स्टार बन गई इस से पहले वो सीता मैया के रोल तीन फिल्मों में कर चुकी थी फिल्म अराधना में राजेस खन्ना की मा बन चुकी थी और फिर उनके जीवन में संतोसी मा का आसिरवाद आया इस पूरी फिल्म में जब तक उन्होंने सूटिंग की हमेशा वरत रहकर ही काम किया इस बारे में तब अनीता ने बताया था पहले दिन की सूटिंग बहुत अफरा तफरी में हुई हम सब लोग सुभह से मेकप कराकर रेडी थे लेकिन पहला सौट काफी देर से हुआ इस चक्कर में पहले ब्रेकफास्ट और फिर लंच मिस हो गया साम को इसका एहसास हुआ और निर्देशक विजय सर्माने कुछ खाने को कहा तो मुझे लगा कि खाने लगी तो चेहरे का मेकप फिर से कराना होगा तो मैंने कहा कि अब काम खतम करके ही खाऊंगी तो पूरा दिन उस दिन बिना कुछ खाए पिये ही निकल गया फिर मैंने सोचा कि हो सकता हो कि इसमें भी ईस्वर की कुछ इच्छा रही हो इसके बाद मैंने जितने दिन सूटिंग की बिना कुछ खाए पिये ही सूटिंग की लेकिन जैसा की हर कालजाई किरदार करने वाले के साथ होता है वैसा ही अनिता गुहा के साथ भी हुआ इस फिल्म के बाद उन्हें भी दीपी का चिखलिया और अरुन गोविल की तरह धार्मिक रोल ही ओफर होने लगे और ये इसके बाद कि वो जैसंतोसी मा फिल्म से पहले राजेंद्र कुमार की फिल्म गूंच उठी सेहनाई में फिल्म फियर का बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर फिमेल का नॉमिनेशन जीत चुकी थी फिल्म जै संतोसी मा चली तो बस इस्वर के ही चमतकार से फिल्म की कहानी अच्छी लिखी गई थी गाउं गरीब के संतोस की कहानी थी उस समय के सामाजिक हालात से जूँज रहे आम आदमी को संतोस देने की कहानी थी गरीब इसी बात में खुश हो जाता कि कोई ऐसी भी देवी है जो सिर्फ गुड और चने का परसाद पाकर ही खुश हो जाती हैं नहीं तो बाकी देवताओं को बड़े छपन भोग लगाने होते हैं उन्हें खुश करने के लिए फिल्म सुरू होती है रक्षा बंधन के त्योहार से जहां भगवान गणेश के दोनों बेटे एक बहन की जित करते हैं भगवान गणेश और उनकी पतनियों रिद्धी वा सिद्धी की इस संतान का नाम नारत रखते हैं संतोसी फिल्म इसके बाद देव लोक से सीधे मिर्तियो लोक आती है जहां सत्तेवती मंदिर में मा संतोसी की आरती करते दिखती है फिल्म की कहानी दोनों लोकों में समानांतर चलती रहती है फिल्म को सबसे ज़्यादा मदद मिली अपने संगीत से कवी प्रदीप के लिखे गीतों को संगीतकार सी अर्जुन ने बहुत ही मौलिक और लोग गीतों के अनुरूप धुने दी खुद कवी प्रदीप ने फिल्म में दो गाने गाए मन्ना डे और महंदर कपूर की आवाजें फिल्म के किरदारों पर बिलकुल फिट बैठी और सोने पर सुहागा बनी उसा मंगेशकर की आवाज फिल्म की हिरोईन कानन कौसल के लिए गाए उनके सारे गीत सूपर हिट रहे मजा तो तब आता था जब रेडियो सिलोन पर गीत माला सुनने वालों को एकदम से अमीन सयानी इस फिल्म का कोई भजन सुनाने लगते अब कारेकरम फिल्मी गीतों का था और फिल्म जैसंतोसी मा के गाने सूपर हिट थे तो फिर किसी ना किसी पायदान पर तो बजने ही थे ये सिल्सिला एक दो नहीं बलकि कई हफ्तों तक चला फिल्म के गानों के लिए उसा मंगेसकर को फिल्म फियर बेस्ट प्लेबैक सिंगर फिमेल का नॉमिनेशन भी मिला फिल्म जै संतोसी मा में संतोसी माता बनी अनीता गुहा को सफेद दाग की बिमारी हुई और इसके चलते उनका अपने घर से बाहर आना बात के दिनों में काफी कम हो गया पती मानिक दत्का आसमाईक निधन होने के बाद वो बहुत ही गुमनामसी जिन्दगी जीते हुए 2007 में दुनिया छोड़ गई कानन कौसल को भी फिल्म के बाद जादा कोई खास मदद नहीं मिली उन्होंने अपने कैरियर में 60 हिंदी और 16 गुजराती फिल्में की लेकिन उनकी कोई पहचान नहीं बन सकी फिल्म निर्माता सत्राम रोहरा दिवालिया होने के बाद बहुत मुसीबत में रहे फिल्म के वितरक केदारनात अगरवाल के पास भी फिल्म की कमाई की रकम नहीं पहुची उनके भाईयों पर आरोप लगा कि वे सारी रकम बीच में ही ले उड़े बताते हैं कि उनको बाद में फालिज मार गया फिल्म के हीरो आसीस कुमार और फिल्म वित्रक केदारनात अगरवाल के भागीदार संदीब सेठी के बीच फिल्म की कमाई को लेकर लंबा विवात चला आसीस ने फिल्म की कहानी पर नाटक बनाया कथा संतोसी मा ये नहीं चला फिर फिल्म वनाई 16 सुक्रवार ये भी फ्लॉप रही जैसंतोसी मा की कहानी पर इसी नाम से ही साल 2006 में भी एक फिल्म आई जिसमें हिरोईन थी नुसरत भरूचा ये फिल्म भी फ्लॉप रही आज के वीडियो में दोस्तो बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को टाटा बाई बाई टेक के